Hello friends, how are you? कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे channel literary comprehension with minaxi में। और आज का जो हमारा स्टडी टॉपिक है वो एक राइटर है ROBERT LYND, जिनका नाम है, एक ग्रेट ब्रिटिश राइटर थे। Let's study about the ROBERT LYND. इनका पूरा नाम था रॉबर्ट विल्सन लिंड और इनका जो बर्थ हुआ था वो हुआ था 1879 बेलफास्ट आयरलैंड में और डेथ हुई थी six of October eighteen sorry 1949 London England में। 1901 से ही ये लंदन इंग्लैंड में सेटल हो गए थे। ये एक आयरिश राइटर थे, एडिटर ऑफ पोइट्री थे, अर्बन लिटरेरी एसिस्ट थे एंड नेशनलिस्ट थे। ये राइटर होने के साथ साथ पोइट्री भी लिखते थे और एक बहुत ही महान नेशनलिस्ट भी थे। आयरिश नेशनलिस्ट के रूप में इन्हें जाना जाता है। इनके जो फादर थे वो थे रॉबर्ट जॉन लिंड, उनका नाम रॉबर्ट जॉन लिंड था, जो एक प्रेसबाइटेरियन थे। देखिए प्रेसबाइटेरियन क्या होता है, जैसे जो हमारी उस समय चर्च थी जो ब्रिटेन में, तो उसमें जो होते थे चर्च की जो फॉर्म होती थी, जैसे चर्च को मानने वाले जो लोग थे वो डिवाइडेड हो गए थे अपनी अपनी कम्युनिटीज़ में। जैसे पहले जो लोग थे वो थे कैथोलिक थे, उसके बाद जो आते थे वो थे प्रोटेस्टेंट थे, उसके बाद भी एक और रिलीजियस मत था जो प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक से थोड़ा सा उनका रिलीजियस मत जो था, विचार जो थे वो अलग होते थे, वो कहलाते थे प्रेसबाइटेरियन। तो जो रॉबर्ट लिंड साहब थे, इनके जो फादर थे, सॉरी जो, उम, अ, इनके फादर थे रॉबर्ट जॉन लिंड, वो एक प्रेसबाइटेरियन थे। और जो इनके पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स थे वो भी काफ़ी वेल्दी और अच्छी फैमिली से थे और उन्होंने एमिग्रेट किया था स्कॉटलैंड से आइसलैंड के लिए। ये लोग पहले स्कॉटलैंड में रहा करते थे, उसके बाद वहाँ से आयरलैंड के लिए ये लोग माइग्रेटेड हो गए थे। और इनके जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे वो काफ़ी वेल नोन और वेल्दी थे। और let's about something about her his mother. इनकी मदर का नाम था सारा रेंटॉल लिंड। और इनकी एजुकेशन के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इनकी जो एजुकेशन हुई थी वो इनकी शुरुआती शिक्षा हुई थी रॉयल बेलफास्ट एकेडमी इंस्टीट्यूशन से, और then after इन्होंने क्वींस यूनिवर्सिटी ज्वाइन किया था, यहाँ से इनकी एजुकेशन पूरी हुई थी। आफ्टर that इनकी जो मैरिज हुई थी वो हुई थी 1909 में सिल्विया डायरस्ट से। ये एक राइटर थी। सिल्विया डायरस्ट से इनकी मुलाकात कुछ समय पहले हो गई थी राइटिंग के सिलसिले में, ये दोनों लिखा करते थे, तो ये भी एक राइटर थी, जैसे रॉबर्ट लिंड एक राइटर थे, तो इन दोनों में प्रेम हुआ और उसके बाद इन लोगों ने शादी कर ली twenty first of April nineteen hundred nine में।
Then after he began as a journalist on Northern Whig in Belfast. इन्होंने एज अ जर्नलिस्ट काम किया था नॉर्थन विग एक न्यूज़पेपर था उसमें। Then after he moved London in 1901 मैंने आपको पहले भी मेंशन किया था 1901 में ये आयरलैंड से लंदन को चले गए थे और वहाँ पर इन्होंने डेली न्यूज़ में काम करना शुरू किया और ये लिटरेरी एडिटर भी रहे डेली न्यूज़ के 1910 से लेके 1947 तक। फिर उसके बाद इन्होंने थोड़ा बहुत क्रिटिसिज्म में भी अपने हाथ आजमाए, वहाँ भी उन्होंने लिखा फॉर टुडे एक ड्रामा को क्रिटिसाइज़ किया था, टुडे टाइटल से था जो, जिसे एडिटेड किया गया था जेरोम के जेरोम के द्वारा। Then after he used a pseudonym Y Y Y S और Wise in writing for the New Statesman. जब ये न्यू स्टेटमेंट्स जो एक जर्नल था उस समय का, उसके लिए लिख रहे थे तो वहाँ से इन्होंने अपना सूडो नेम से लिखना शुरू किया। अक्सर ये क्वेश्चन आता है और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है कि कौन under the pseudo name Y Y करके लिखता था, तो Robert Lynd under the pseudo name Y Y करके लिखा करते थे। वाई वाई का जो लिटरेरी मीनिंग इनने उस समय यूज किया वो था यस, वाई एस यस और वाइस, मतलब वाई एस को जो बोला उसने वाइस बोला, जिसको हम W I S E wise कहते हैं, तो ये वाई एस बोलते थे, तो इस फॉर्म में वाई वाई का प्रयोग किया करते थे। और जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसके साथ वो ये है कि he is known as the modern Elia, उन्हें मॉडर्न ईलिया के नाम से जाना जाता है। पहला ये फैक्ट भी ज़रूरी है कि उनका सूडो नेम क्या था, वाई वाई था, और उनको किस नाम से जाना जाता है, मॉडर्न ईलिया। देखिए एक बाद में अभी मॉडर्न एरा में एक वो आया था, न्यूज़पेपर आया था, जिसमें एक एडिटर्स का जो कॉलम होता है उसमें एक एडी वो आर्टिकल आया था जिसमें ROBERT LYND को मॉडर्न ईलिया के नाम से संबोधित किया गया था। वैसे आपको पता है कि ईलिया, एसेज ऑफ ईलिया करके कौन लिखा करते थे, चार्ल्स लैम। जो चार्ल्स लैम राइटर थे, ग्रेट एसिस्ट थे, वे वे अपने जो एसेज होते थे उन्हें ईलिया के टाइटल से लिखा करते थे और उनके जो एसेज होते थे वो काफ़ी ऑटोबायोग्राफिकल इन नेचर में होते थे। तो जो हमारे आज के राइटर हैं ROBERT LYND, उनके जो एसेज होते हैं वो भी कुछ हद तक रिसेंबल होते हैं, मिलते जुलते हैं किनसे, चार्ल्स लैम से, इसीलिए इन्हें क्या बोलते हैं, मॉडर्न ईलिया के नाम से इन्हें जाना जाता है। Next point, now we will talk something about his literary composition and notable works. अब हम उनके कुछ वर्क के बारे में बात कर लेते हैं जो नोटेबल थे। उनका जो पहला नोटेबल वर्क आया था वो आया था under the title Ireland a Nation 1919 में। Then after Old and New Master आया था 1990 में, और उसके बाद आया था the Art of Letters and Doctor Johnson and Company नाम से उनका एक और ऐसे आया था।
ये इनके कलेक्शन था वर्क के। उसके बाद इनके कुछ अदर इम्पोर्टेंट वर्क आए, जैसे Irish and English, Rambles in Ireland, the book of this and that, the pleasure of ignorance, search light and nightingales, life's little oddities. ये सभी इनके वर्क थे, लिटरेरी कंपोजिशन थे। और मैंने जैसे तो पहले भी बताया कि आज हम रॉबर्ट लिंड जी की जो स्टडी कर रहे हैं एज अ प्रोज राइटर के रूप में कर रहे हैं, क्योंकि अभी लॉकडाउन के सिलसिले में मुझे अपने बच्चों को प्रोज़ पढ़ाना ज़रूरी है, जिसमें कि उनका रॉबर्ट लिंड का एक प्रोज राइटिंग प्रोज सिलेक्शन लगा है under the title in praise of mistake के नाम से एक ऐसे लगा है। तो पर्टिकुलर हम उसी ऐसे के रेफरेंस में रॉबर्ट लैंड का अध्ययन कर रहे हैं। तो रॉबर्ट लैंड की जो प्रोज स्टाइल है उसके बारे में हम थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे और उनका जो ऐसे है वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो उनकी जो प्रोज स्टाइल थी वो थी, उनके जो एसेज होते थे और पर्सनल इन कैरेक्टर, वो क्या होते थे, पर्सनल होते थे, उनमें ऑटोबायोग्राफिकल टच होता था। जो उनके एसेज होते थे उसमें जो सेंट्रल करेक्टर होते थे वो खुद को ही रखते थे, मतलब खुद के बारे में ही वो लिखा करते थे। तो पर्सनल होते थे in tone and also in character उनके essays. Then number two, they are witty and full of humour. उनके जो एसेज होते थे वो क्या होते थे, बहुत ही बुद्धि चातुर्य से भरे हुए होते थे, विटी होते थे और फुल ऑफ ह्यूमर होते थे। उसमें ह्यूमर का तत्व, हंसी मजाक का तत्व भी पाया जाता था। Lamb hates hypocrisy and humbug. Lamb जो थे वो दिखावा करने वाले चीज़ों से बहुत ही नफरत करते थे, उन्हें बहुत ही घृणा थी कि जो लोग दिखावा करते थे राइटिंग वगैरह में और अपनी लाइफ स्टाइल में। Then number fourth one is central character of essay himself. देखिए ये मैंने ऊपर भी बता दिया कि उनके जो ऐसे का सेंट्रल कैरेक्टर होता था वो हिमसेल्फ, वो खुद को रखते थे, मतलब खुद के बारे में ऐसे में काफ़ी कुछ लिखा करते थे। Then after deals with human fates and follies. वो जो मन मानव जीवन की फेट्स एंड फॉलीज होती हैं, मतलब जो छोटी छोटी हम बेवकूफ़ियाँ कर देते हैं अपनी लाइफ में, तो उसके बारे में वो लिखा करते थे। And number six one is write in middle style. Yes, this is the most important point that write in middle style. Robert Lynd जो अपने एसेज लिखा करते थे वो मिडिल स्टाइल में लिखा करते थे। देखिए लिखने की तीन स्टाइल होती हैं। पहली जो होती है ग्रांड स्टाइल या ग्रेट स्टाइल, जिसमें मिल्टन लिखा करते थे, जो कि मतलब इजीली अंडरस्टैंडेबल नहीं होती है, कॉमन रीडर को वो आसानी से समझ में नहीं आती है, वो होती है ग्रेट या ग्रांड स्टाइल। दूसरी जो नंबर की आती है स्टाइल वो होती है मिडिल स्टाइल, जिसमें क्या होता है कॉमन वर्ड्स का यूज किया जाता है, नॉट टू मच कॉमन, मतलब बहुत ज़्यादा हल्की और इजी लैंग्वेज का नहीं, एक मॉडरेट और मिडिल लैंग्वेज का प्रयोग किया जाता है, इसीलिए इसे मिडिल स्टाइल कहते हैं। उसके बाद जो स्टाइल आती है वो होती है लोअर स्टाइल। उसमें क्या होता है, बहुत ही इजी लैंग्वेज का प्रयोग किया जाता है, इसलिए उसे लोअर स्टाइल कहते हैं। तो ये क्या करते थे, मिडिल स्टाइल में अपने एसेस लिखा करते थे। और जैसा तो मैंने आपको पहले भी बताया कि रॉबर्ट लिंड का जो हम पर्टिकुलर अध्ययन कर रहे हैं या उनकी जो स्टडी कर रहे हैं एज अ प्रोज राइटर कर रहे हैं आज की अपनी इस वीडियो में। और जो उनका मैंने प्रोज़ लिया है, जो उनका ऐसे लिया है, वो कोर्स में लगा हुआ है मेरे स्टूडेंट्स के under the title in praise of mistake. उन्होंने एक ऐसे लिखा था। देखिए, उनकी जो आदत थी वो छोटी छोटी चीज़ों पे लिख देते थे, जिसे हम लोग मतलब हम जो कॉमन पीपल होते हैं वो कोई ध्यान नहीं देते। यस की मिस्टेक मिस्टेक पर भी लिखा जा सकता है, तो हम सोच भी नहीं सकते हाँ मिस्टेक पर भी इतना बढ़िया कोई ऐसे लिखा जाता है। तो उन्होंने काफ़ी सुंदर ऐसे लिखा है ये मिस्टेक पे, जिसमें उन्होंने क्या किया है, गलतियाँ जो हम गलतियाँ करते हैं उनकी प्रशंसा की है। बेसिकली उन्होंने हमारी गलतियों की प्रशंसा नहीं की है, उन्होंने राइटर्स के द्वारा जो गलतियाँ की जाती हैं उनकी प्रशंसा की है। वो कहते हैं कि अक्सर लोग कंप्लेन करते हैं कि राइटर क्या कर देते हैं, गलती कर देते हैं ऐतिहासिक, भौतिक और धार्मिक घटनाओं का वर्णन करने में। वो अलग अलग सेंचुरीज़ को एक साथ में मैच कर देते हैं और अलग अलग घटनाओं को और कुछ ऐसी चीज़ें दिखा देते हैं कि जहाँ जो ट्रॉपिकल रीजन है वहाँ गर्मी और जो उष्णकटिबंधीय प्रदेश है वहाँ वो क्या दिखा देते हैं, सर्दी का मौसम दिखा देते हैं। तो वो कहते हैं कि राइटर इस टाइप की गलतियाँ अक्सर कर देते हैं। जो ट्रॉपिक्स हैं हमारे वहाँ वो शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों को दिखा देते हैं। तो राइटर इस तरीके की गलतियाँ अक्सर कर देते हैं, लेकिन जो लिंड हैं वो क्या करते हैं, राइटर्स की प्रेज़ करते हैं। ये सब करने पर भी वो कहते हैं कि राइटर जो ऐसी गलतियाँ करते हैं उससे क्या होता है कि जो प्रोज़ होता है या जो राइटिंग होती है उसमें ह्यूमर पैदा होता है, उससे हँसी विनोद बना रहता है। और उनकी ये गलतियाँ अगर हमारा जो प्ले है या फिर जो वर्क है उसको अफेक्ट नहीं करती हैं तो वो गलतियाँ क्या करती हैं, ह्यूमर पैदा करती हैं। तो इस तरीके से उन्होंने इन प्रेज ऑफ मिस्टेक में गलतियों की प्रशंसा करते हुए लिखा है। और हम जो ऐसे है इन प्रेज ऑफ मिस्टेक वो अगली वीडियो में स्टडी करेंगे। आज के लिए हम राइटर में ही इस वीडियो को अपनी ख़त्म करते हैं और जो इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें हम इन प्रेज ऑफ मिस्टेक जो हमारा ऐसे है उसे पूरा डिस्कस करेंगे line by line. So as I always says, keep smiling and be happy. Thank you, thank you all.